दोस्तों 24 अक्टूबर यानी कि संडे के दिन यूपी पीसीएस का एग्ज़ाम था और उसमें करंट अफेयर्स के सारे क्वेश्चंस हमारे पीडीएफ से ही पूछे गए थे। इसका मैं एक डिटेल में वीडियो भी बनाऊंगा जिसमें कि सबूत के साथ में एक एक क्वेश्चन दिखाने वाला हूं कि कौन से पार्ट से हमारा कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है। जैसा कि मैं पहले भी करते आया हूं, कोई भी एग्ज़ाम होने के बाद में आपके प्रूफ के लिए मैं सबूत ज़रूर दिखाता हूं, क्योंकि आप हमारी पीडीएफ को परचेज़ करते हैं तो आपको भी पता होना चाहिए कि हर एग्ज़ाम में सर की पीडीएफ से क्वेश्चन कितने पूछे जाते हैं। अब देखो, कल एक क्वेश्चन पूछा गया था जिसमें कि जो नॉर्मल जो लोग करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं उनके हवाइयाँ उड़ गईं। क्वेश्चन में क्या था, कितना घुमा फिरा कर पीसीएस में पूछा था, मतलब उसमें एक टेनिस का इवेंट दे रखा था और पूछा था कि इसकी विजेता तो ये है। अक्सर क्या होता है, लोग बताते हैं कि बताओ इसका विजेता कौन है, आंसर हो गया नोवाक जोकोविच। उसमें पूछा गया था कि जो विजेता है वो कौन से देश से बिलोंग करता है, किस देश का खिलाड़ी है। तो आप देखोगे ये वाला जो डिटेल है कल ही मैंने आपको पढ़ाया था, कल ही मैंने आपको पढ़ाया था। एक ये टेनिस वाला क्वेश्चन बना था, ये ऊपर आपको दिखाना चाहूँगा, ये टेनिस वाला क्वेश्चन था बीएनपी परिवास ओपन, और उसमें मैंने क्या किया था कि उसका जो विजेता कौन है ये तो बताया ही था, साथ ही साथ में फेमस टेनिस प्लेयर कौन-कौन से देश से बिलोंग करते हैं ये भी चीज़ बताई थी। तो ये आपको डिटेल में चीज़ें जहाँ से भी, अ, मतलब जो भी बताएगा वहीं से क्वेश्चन एग्जाम में आपके फंसेंगे। रटने वाला समय चला गया है, तो मैं तो आपको इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ कि आ, देखिए मैंने टेनिस खिलाड़ी का देश भी बता रखा है, तो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। इस वजह से आप लोगों से भी कहना है कि आप बस फेथ बनाकर हमारे पीडीएफ से पढ़ते रहें, आपको क्वेश्चन गलत होने के चांसेस हम मैं नहीं दूंगा। क्वेश्चन बने हैं बनेगा कि किस देश ने ब्रिटेन की महारानी जिसका नाम है एलिजाबेथ को अपने राज्य के प्रमुख के रूप से हटा दिया है और खुद अपने देश का पहला प्रेसिडेंट चुन लिया है। तो आंसर हो जाएगा इसका Barbados, option number D Barbados इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, बारबाडोस इसका आंसर क्यों हुआ, यहाँ पर ये समझिए कि ब्रिटेन देश ने दुनिया के अलग-अलग देशों पर अपनी उनको कॉलोनी बना रखा था। तो ये बारबाडोस देश जो है, यहाँ की जो महारानी थी वो पहले ब्रिटेन की जो महारानी है एलिजाबेथ, उनका भी उनका ही अधिकार यहाँ पर चल रहा था। तो अभी रिसेंट में बारबाडोस ने उनके अधिकार को समाप्त कर दिया और जब अधिकार उनका समाप्त हो गया तो अपने देश की पहली, चूँकि पहली बार उनका अधिकार समाप्त हुआ है ब्रिटेन की महारानी का, तो उनके देश की पहली प्रेसिडेंट भी अपॉइंट कर दी। और वो पहली प्रेसिडेंट कौन बनी है, तो वो बनी है पहली प्रेसिडेंट कौन बनी है वो एक क्वेश्चन बनेगा अलग से, तो उसका आंसर देखो क्या होगा। इस फोटो को देखकर आप समझ जाएंगे। उन, उनके देश की जो पहली प्रेसिडेंट बनी है वो बनी है यहाँ पर सांद्रा मैसोन। इसमें देखो क्या लिखा है कि Barbados has elected Sandra Mason as its first president. पहली बार अपॉइंट किया है तो भी इम्पोर्टेंट है, ब्रिटेन की महारानी को हटाकर अपॉइंट किया है तो भी इम्पोर्टेंट है, और महिला को अपॉइंट किया है तो आप समझ सकते हैं क्वेश्चन का इम्पोर्टेंस कितना ज़्यादा है। आगे चलते हैं। अब इसमें देखो ब्रिटेन ने यहाँ पर साफ-साफ देखो लिखा है कि ब्रिटेन ने डेम सैंड्रा मैसन को अपना प्रेसिडेंट बना लिया है। इस वर्ष ये जो बारबाडोस नेशन है ये ब्रिटेन से स्वतंत्रता की पचपनवीं वर्षगांठ भी मनाएगा। साथ ही साथ में ये जो देश है बारबाडोस, ये दक्षिण पूर्वी कैरेबियन सी में एक आइलैंड कंट्री है, जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि इस देश के प्रधानमंत्री का नाम है मिया मोटली। ठीक है, इसकी जो कैपिटल है राजधानी वो है ब्रिज टाउन, और इसकी जो करेंसी है वो है बारबाडोस डॉलर। ये सारी डिटेल आपको पता होना चाहिए। इसके बाद में करंट अफेयर्स का नेक्स्ट क्वेश्चन बना है कि भारतीय खेल प्राधिकरण स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम यानी कि T O P S TOPS नाम से एक स्कीम है, target Olympiad target Olympic podium scheme के रूप के सीईओ के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option number C P K Garg. Option number C P K Garg इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसने कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा एक कमेटी बनाई गई थी, एक कह सकते हुए एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई थी टॉप्स नाम से। टॉप्स का फुल फॉर्म अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, ये टॉप्स का फुल फॉर्म हो जाएगा। उसके सीईओ बनाए गए हैं पी के गर्ग। तो पी के गर्ग का फोटो देख सकते हैं जो कि इसके टॉप्स के सीईओ बनाए गए हैं। अब इसमें आप देखोगे टॉप्स के बारे में समझते हैं। टॉप्स का फुल फॉर्म होता है टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, ये इसका फुल फॉर्म होता है। और टॉप्स योजना को शुरू कब किया गया था? सन 2014 में। आजकल यही चीज़ पूछी जा रही, जो चीज़ करंट में चल रही है वो तो कोचिंग वाले सब बता रहे हैं, 90% लोग यही बता रहे हैं, लेकिन उस योजना के अंदर में कोई चीज़ कोई नहीं बताता है। तो इसकी शुरुआत 2014 में करी गई थी। इसका उद्देश्य क्या था? ये जो टॉप्स नाम से ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया था, इसका उद्देश्य था कि भारत के जो ओलंपिक और पैरालंपिक्स होते हैं उसमें भारत के प्रदर्शन को पहले से और बेहतर करना, एथलीटों की हेल्प करना, ये इस ऑर्गेनाइजेशन का उद्देश्य था। तो ये यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
अब चूँकि हमने इस वीडियो में स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया की बात करी है, तो स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में समझो। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में करी गई थी। इसका मुख्यालय दिल्ली में स्थित है और जो इस समय minister of youth affairs and sports कौन है? श्री अनुराग ठाकुर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन के साथ साथ में जब एक्स्ट्रा फैक्ट्स पढ़ोगे तो कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा, ठीक है। तो करंट अफेयर्स में कोई शॉर्टकट मत ढूंढो, कम से कम इतना तो आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद में अगला क्वेश्चन बना है कि हर साल किस दिन अंतर्राष्ट्रीय हिम तेंदुआ दिवस, इंटरनेशनल स्नो लियोपार्ड डे मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा every year twenty third of October, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हर साल इंटरनेशनल स्नो लियोपार्ड डे तेईस अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दिवस वाले क्वेश्चन वैसे तो लगता है कि सर इसको इग्नोर कर दिया जाए, लेकिन दोस्तों मजबूरी है, एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। अभी पीसीएस में भी एक क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सा? वर्ल्ड टीबी डे जो होता है उसकी थीम पूछी गई थी, वर्ल्ड टीबी डे की थीम पूछी गई थी, जो कि मैंने आपको बताया भी था। तो ये तेईस अक्टूबर को मनाया जाता है world leopard day, snow leopard day, ठीक है। इस दिवस की शुरुआत करी गई थी तेईस अक्टूबर दो हज़ार चौदह में। हुआ क्या था कि दो हज़ार तेरह में एक घोषणा पत्र जारी हुआ था जिसको बोलते हैं बिस्बेक घोषणा पत्र। तो ये जो बिस्बेक घोषणा पत्र हुआ था दो हज़ार तेरह में, उसमें ही हिम तेंदुआ के संरक्षण को लेकर बात चली थी। तब से लेकर ये दिवस बराबर हर साल तेईस अक्टूबर को मनाया जाने लगा है। अब एक चीज़ इसमें याद रखना कि एक एग्ज़ाम में मैंने क्वेश्चन देखा था, और याद रखना मैंने आपको बता रहा हूँ एग्ज़ाम में ज़रूर मिलेगा कि बिस्बेक घोषणा पत्र किस जानवर से संबंधित है। आंसर दे सकते हैं आपको बफेलो, एलिफेंट, लॉयन। तो आंसर कर देना बिस्बेक घोषणा पत्र जो है ये हिम तेंदुए से संबंधित है। हिम तेंदुए के संरक्षण के लिए बिस्बेक डिक्लेरेशन को साइन किया गया था। इस, इसका साइन किया किसने था? इसका जो साइन है ये, ये जो बिस्बेक डिक्लेरेशन है एक्चुअल में इसके जो मेंबर्स होते हैं, जो एस सी ओ एक कमेटी है, मतलब Shanghai cooperation organisation, S C O organisation के मेंबर्स के बीच में ये डिक्लेरेशन साइन हुआ था, जिसको बिस्बेक डिक्लेरेशन के नाम से जानते हैं। तो बिस्बेक डिक्लेरेशन का संबंध हिम तेंदुआ से है और इसका संबंध एस सी ओ ऑर्गेनाइजेशन से भी है। तो ये दोनों पॉइंट अगर आपको याद है तो एग्जाम में कोई भी आपके क्वेश्चन को गलत नहीं कर पाएगा। इसके बाद में करंट अफेयर्स का नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हर साल किस दिन एवोगैड्रो की संख्या, एवोगैड्रोस नंबर का स्मरण और सम्मान करने के लिए मोल दिवस, मोल डे मनाया जाता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तेईस अक्टूबर, ट्वेंटी थर्ड ऑफ अक्टूबर। इसका राइट आंसर हो जाएगा कि हर साल एवोगैड्रो नंबर का जो रिमेम्बरेंस है, अक्सर अपने साइंस में एवोगैड्रो नंबर का नाम सुना होगा। तो ये जो मोल दिवस है, हैप्पी मोल डे, ये हर साल 23 अक्टूबर को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब इस दिवस की जो थीम है वो है डिसिप्लिन सॉरी डिस्पिका मोल मी, ठीक है, ये इसका दो वर्ष 2021 के लिए थीम हो जाएगा। आगे चलते हैं। करंट अफेयर्स का अगला शानदार प्रश्न बनता है कि किस राज्य ने कम लागत वाली सस्ती जेनेरिक दवाएँ प्रदान करने के लिए Shri Dhanvantari generic medical store नाम से एक नई योजना को शुरू किया है। ठीक है, तो इसमें देखो Shri Dhanvantari generic medical store scheme नाम से इस योजना को हाल ही में छत्तीसगढ़ राज्य में शुरू किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर हो जाएगा, जहां पर Shri Dhanvantari generic medical store नाम से एक योजना को शुरू किया गया है। जेनेरिक मेडिकल में आप जानते हैं कि सस्ती दवाइयाँ मिलती हैं। आप में से किसी कोई, आप में से कोई भी ऐसे व्यक्ति को जानता है जिसको कि पैसे की कमी है और वो मेडिसिन लेना चाहता है, तो वो प्रधानमंत्री जन औषधि केंद्र पर जाकर सस्ती जेनेरिक दवाएं ले सकता है। बिल्कुल वैसे ही काम करती हैं जैसे कि ब्रांडेड दवाएं। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये रहा इस योजना का फोटो देख सकते हैं जिसमें लिखा है Shri Dhanvantari generic medical store. ठीक है, आगे चलते हैं। इस योजना में एक लगभग 170 शहरों में, 169 शहरों में 188 ऐसे मेडिकल स्टोरों को ओपन किया जाएगा। अब इसमें तो यहाँ पर दोस्तों जैसा कि आप ये सब यहाँ पर इसके बारे में, छत्तीसगढ़ के बारे में भी समझ लेते हैं। इसकी जो कैपिटल है वो है रायपुर। राज्यपाल का नाम है अनुसुईया उइके, सीएम का नाम है भूपेश बघेल। ठीक है, अब इसमें आगे चलते हैं। छत्तीसगढ़ के जो नेशनल पार्क हैं जो कि रिसेंट में पूछे गए हैं वो है इंदिरावती, MTS में पूछा गया था। कांगेर, ये भी MTS में। गुरु घासीदास, ये अभी रिसेंट में यूपी का एक एग्ज़ाम हुआ था उसमें ये वाला क्वेश्चन पूछा गया है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन बनेगा कि हाल ही में एक पुस्तक रिलीज करी गई है जिसका नाम है the origin story of India's, the origin stories of India's. इसके लेखक का नाम कौन, नाम क्या है? तो इसमें जो इसके लेखक हैं वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएंगे। दोस्तों आज मेरा जो ये डिजिटल पेन है थोड़ा सा कम काम कर रहा है, तो खैर चलो इसको सही करवाऊंगा। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, Venkat Raghavan Subha Srinivasan, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप इसका फोटो भी देख सकते हैं। ये जो बुक है इसमें क्या बात की गई है, इसमें भारत के जो 28 राज्य हैं और जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनके जन्म की स्टोरी है कि कैसे कौन सा राज्य बना था, उसको लेकर एक स्टोरी है। साथ ही साथ में अगर अभी पीसीएस के एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया है कि चार राज्यों के नाम दे दिए और पूछा गया है कि कौन सा राज्य कब बना था, उनको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बनाइए, मतलब कौन सा राज्य कब बना था उस हिसाब से उसको अरेंज कीजिए। ठीक है, अब दोस्तों चूंकि हमने पुस्तकों के बारे में बात करी है तो हाल ही में अक्टूबर में रिलीज़ करी गई किताबों के नाम देख लेते हैं। पहला बनेगा the stars in my sky, ठीक है, दिव्या दत्ता ने लिखी है, कल ही मैंने आपको ये करवाया था। Veer Savarkar the man who could have prevented partition, इसको लिखा है उदय माहूरकर और चिरायु पंडित ने। ठीक है, तो इन दोनों ने मिलकर इसको लिखा है। इसके बाद में है actually I met them a memoir, इसको लिखा है गुलजार ने, ये भी मैंने आपको परसों करवाई थी। The custodian of trust, इसको लिखा है रजनीश कुमार ने। इसी के साथ में आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन बना है किस राज्य के पराम्बिकुलम टाइगर रिजर्व फाउंडेशन को वर्ष 2021 का अर्थ गार्जियन अवार्ड प्रदान किया गया है? तो आंसर हो जाएगा option number A Kerala. Option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिसमें कि Parambikulam tiger reserve tiger conservation को वर्ष 2021 का अर्थ गार्जियन अवार्ड प्रदान किया गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका फोटो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ये जो यहाँ पर हम लोग जानेंगे, चूँकि केरल का ये उद्यान है तो केरल के कुछ नेशनल पार्क देख लेते हैं। Silent Valley National Park, Eravikulam National Park, Annamalai National Park, Periyar National Park, ये सभी केरला के नेशनल पार्क हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन बनेगा रैंक और इंडेक्स से वैश्विक पेंशन सूचकांक में 43 देशों की लिस्ट में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा कि वैश्विक पेंशन सूचकांक में 43 देशों की लिस्ट में भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है। ग्लोबल पेंशन इंडेक्स अच्छे से देख लेना, एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं ये question. Global global pension pension index, ठीक है, तो ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में 43 देशों में भारत को 40वां स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसमें आप देख सकते हैं भारत को चालीसवां स्थान मिला है। ये इंडेक्स बताता क्या है, ये जो रिटायर्ड पर्सन है उनकी इनकम सिस्टम किस तरीके से मेज़र करी जाती है, ये इसके बारे में बताता है। दुनिया के तीन देश इसमें कौन-कौन से हैं, तो टॉप के तीन देशों की बात करें तो इसमें जो टॉप के तीन देश हैं वो है आइसलैंड, नीदरलैंड, आइसलैंड, नीदरलैंड और भारत। भारत को इसमें मिला है चालीसवां स्थान। तो आपको इसमें पहला और भारत दोनों के स्थान आपको पता होना चाहिए। International film festival of India का बावनवां संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो आंसर हो जाएगा option number D, option number D Goa इसका राइट आंसर हो जाएगा, जहां पर international film festival of India का ये बावनवां संस्करण आयोजित किया जाएगा। ये 20 नवंबर से 28 नवंबर के बीच में इसको आयोजित किया जाएगा। ठीक है, इस, इसी दौरान, इसी दौरान Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार जो है ये हॉलीवुड के अभिनेता मार्टिन स्कॉर्सेसी और मशहूर हंगेरियन फिल्म निर्माता जिसका नाम है इस्तेवॉन, इस्तेवॉन इस्जाबो को प्रदान किया जाएगा। इसी अवसर पर ये सत्यजीत रे अचीवमेंट पुरस्कार जो है ये इन दोनों को दिया जाएगा। आगे चलते हैं। अक्टूबर 2021 में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट पर बरकरार रखा है। साथ ही साथ में किन तीन और देशों को ग्ले, ग्रे लिस्ट में शामिल कर लिया है? तो आंसर हो जाएगा तुर्की, जॉर्डन, माली, इन तीनों को इसमें शामिल कर लिया गया है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान के साथ साथ तुर्की, जॉर्डन और माली, माली ये अक्टूबर 2021 तक का डेटा है। बाद में इसको अपडेट करने पर हो सकता है इन देशों का नाम चेंज हो जाए, लेकिन नवंबर दिसंबर में अगर आपका एग्जाम है तो आपको ये आंसर करना है। ठीक है, तो एफएटीएफ क्या होता है कि कौन सा देश दूसरे देशों से मिलने वाली जो फाइनेंशियल एड है, मतलब फाइनेंशियल हेल्प है, उसको कहाँ पर यूटिलाइज करता है, ये चीज़ मेजर करता है और रेटिंग देता है। जो देश पैसे को गलत तरीक़ों से इस्तेमाल कर रहा है उस पर ये एफएटीएफ जो है वो न-, ग-, अपनी ब्लैक लिस्ट में इसको रखता है। तो एफएटीएफ का जो मुख्यालय है ये फ्रांस पेरिस में है। इसके जो प्रेसिडेंट हैं उनका नाम है मार्कस प्लेयर और इसका उद्देश्य क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद के लिए जो फाइनेंस करते हैं उसको फाइट करना। क्वेश्चन बनेगा किस ऑर्गेनाइजेशन की जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं गीता गोपीनाथ, वो जनवरी 2022 में उस ऑर्गेनाइजेशन को छोड़कर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक जो अर्थशास्त्र का विभाग है वहाँ पर फिर से वापस आएंगी, मतलब पढ़ाएंगी। तो आंसर हो जाएगा गीता गोपीनाथ जो हैं ये IMF Indian International Monetary Fund की मुख्य अर्थ चीफ इकोनॉमिस्ट थी। ये हाल ही में इन्होंने घोषणा करी है कि ये आईएमएफ को छोड़कर अब वापस से, वापस से ज्वाइन करने वाली है हार्वर्ड यूनिवर्सिटी। तो ऑप्शन नंबर ए आईएमएफ इसका राइट आंसर हो जाएगा।
आईएमएफ का हेडक्वार्टर अमेरिका में है। इसके प्रबंध निदेशक और अध्यक्ष का नाम है क्रिस्टेलिना जॉर्जीवा। वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? अमेरिका में। और एशियन डेवलपमेंट बैंक के का मुख्यालय कहाँ पर है? फिलीपींस में स्थित है। दोस्तों, आज का क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना है स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा। Thank you for watching this awesome video.